Hello investors, welcome to Dhamaka stock channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे Gulf Oil Lubricants India Limited share के बारे में। तो पहले हम लोग इस शेयर का फंडामेंटल डाटा चेक करेंगे, उसके बाद इस शेयर का टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस करेंगे एंड उसके बाद जानेंगे इस शेयर का नेक्स्ट टारगेट क्या हो सकता है। तो पूरा डिटेल्स जानने के लिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो देखिए आज के डे पे अभी तक ये शेयर आपका हाई गया है rupees four hundred sixty five point eighty five, low गया है rupees four hundred fifty nine point ninety five and आज के डे पे इस शेयर ने आपका अभी रिटर्न दिया है one point seventy eight percent का एंड आज के डे पे ये शेयर आपका क्लोज हुआ है four hundred sixty three point nine zero पे। ओके, इस कंपनी का अभी मार्केट कैपिटल है rupees two thousand two hundred seventy point seventy two crore, enterprise value है rupees two thousand fifty three point thirty three crore and PE ratio है नाइन पॉइंट एटी नाइन। इस कंपनी के ऊपर अभी आपका डेप्थ है rupees three hundred fifty seven crore का, तो इसका जो डेप्थ इक्विटी रेशियो निकल के आ रहा है वो आपका है जीरो पॉइंट थर्टी फोर। अगर किसी भी कंपनी का डेप्थ इक्विटी रेशियो एक और एक से कम होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे एक से कम ही है। और इस कंपनी के पास अभी आपका कैश है rupees five hundred seventy four point thirty nine crore. तो इसका मतलब क्या? इसका मतलब कंपनी के पास मोर देन सफिशिएंट कैश है कि कंपनी कभी भी चाहे ये जो आपका थ्री हंड्रेड फिफ्टी सेवन करोड़ का डेप्थ है इसको चुका सकता है। इस कंपनी का अर्निंग पर शेयर है rupees forty six point eighty two, return on equity है twenty two point twenty four percent and R O C है twenty three point eighty three percent, जो कि मेरे हिसाब से अच्छा ही है। ये जो कंपनी है गल्फ ऑयल लुब्रिकेंट, इस कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग है seventy two point zero two percent, public का होल्डिंग है seventeen point zero six percent, D I I का होल्डिंग है seven point twenty eight percent and F I I का होल्डिंग है थ्री पॉइंट सिक्सटी फोर परसेंट। अगर किसी भी कंपनी में प्रमोटर्स का होल्डिंग फोर्टी परसेंट और उससे ज़्यादा होता है तो हम लोग उसको अच्छा मानते हैं और यहाँ पे फोर्टी परसेंट से ज़्यादा ही है। और एक चीज़ देखिए, जो आपका seventy two point zero two percent promoters का होल्डिंग है, इसमें आपका कुछ भी शेयर प्लेज नहीं है, प्लेजिंग शेयर का जो परसेंटेज है वो बिल्कुल जीरो है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। और ये कंपनी हर एक ईयर पे अच्छा खासा आपका रेवेन्यू भी जनरेट करता है एंड कॉन्टिन्यूसली प्रॉफिट में भी है, जो कि फंडामेंटली एक अच्छा बात है। ये जो कंपनी है गल्फ ऑयल लुब्रिकेंट, ये कंपनी मनी कंट्रोल का टेक्निकल के हिसाब से डेली चार्ट में देखिए क्या है, वेरी बुलिश। एक बार वीकली चार्ट में भी देख लेंगे तो देखिए वीकली चार्ट में भी ये शेयर आपका वेरी बुलिश है। एक बार मंथली चार्ट में भी देख लेंगे और मंथली चार्ट में देखिए ये शेयर आपका बेयरिश है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, सीधे चले जाएंगे इस शेयर का चार्ट पे एंड वहाँ पे जाकर इस शेयर का चार्ट का भी एक बार एनालिसिस कर लेंगे। लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड हो सके तो बेल आइकन में भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों के पास ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाए। और एक बात, पूरा वीडियो देखने के बाद अगर आप लोगों को उस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगे, कुछ भी इन्फॉर्मेटिव लगे तो मेरे वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों का एक लाइक मुझे हर रोज अच्छा अच्छा शेयर ढूंढ के उसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए एनर्जी देता है। तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का आपका वन डे का चार्ट ओपन कर लिया हो। तो पहला चीज़ देखिए इस जगह पे ये आपका सेवेंथ नवंबर 2022 का दिन, यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता हुआ दिखा था, जिस कैंडल में सुपर टेन ने बाय सिग्नल भी दिया था। उसके बाद इस शेयर का प्राइस आपका थोड़ा सा गिरा भी था, लेकिन जितना भी गिरा सुपर टेन का ये जो सपोर्ट लाइन है इसको तोड़ नहीं पाया, यानी यहाँ पे सपोर्ट लेते हुए इस शेयर का प्राइस आपका कॉन्टिन्यूसली ऊपर की तरफ ही भाग रहा है। एंड आज के डे पे भी यहाँ पे हम लोगों को पॉजिटिव कैंडल ही फॉर्म होता हुआ दिखा। ओके, एंड डेली चार्ट के हिसाब से अभी ये शेयर आपका 100 डेज, 200 डेज एंड 50 डेज तीनों मूविंग एवरेज का जो लाइन है इसके ऊपर ही ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी यहाँ पे आपका अबव 60 है एंड एमएसीडी भी आपका 0 पॉइंट से ऊपर है। मतलब डेली चार्ट में ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन ही दिखा रहा है। ओके, तो अभी देखिए मैंने कंप्यूटर स्क्रीन पे इस शेयर का आपका वन वीक का चार्ट भी ओपन कर लिया हूँ। तो पहला चीज़ देखिए आपका लास्ट वीक में यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल फॉर्म होता हुआ दिखा, जिस कैंडल में आपका सुपर टेन ने बाय सिग्नल भी दिया था, जो कि टेक्निकली एक अच्छा बात है। एंड अभी जो आपका करंट वीक चल रहा है इस वीक में भी यहाँ पे हम लोगों को एक आपका पॉजिटिव कैंडल ही फॉर्म होता हुआ दिख रहा है। अगर हम लोग आरएसआई की बात करेंगे तो आरएसआई भी देखिए 60 का जो लेवल है उसके नज़दीक पहुंच गया है एंड एमएसीडी भी आपका जीरो पॉइंट से ऊपर ही है। मतलब वीकली चार्ट में भी ज़्यादातर इंडिकेटर यहाँ पे हम लोगों को बुलिश इंडिकेशन ही दिखा रहा है। ओके, और एक चीज़ देखिए नाइन्थ नवंबर 2022 को एम की ग्लोबल ने ये जो आपका कंपनी है Gulf Oil Lubricants India Limited, इस कंपनी का आपका टारगेट दिया है रुपीज सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी। ओके, तो अभी इस शेयर का जो करंट मार्केट प्राइस है अराउंड आपका रुपीज़ फोर हंड्रेड सिक्सटी फाइव। अगर लगभग इसी रेंज पे इस शेयर को खरीदा जाए तो मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म में ये शेयर आपका रुपीज़ फाइव हंड्रेड का जो टारगेट है इसको भी अचीव कर सकता है। लेकिन कुछ भी एक्शन लेने से पहले आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे एक बार जरूर कॉन्सल्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कोई से भी रजिस्टर्ड पर्सन नहीं हूँ एंड मैं यहाँ पे किसी भी तरीके का कुछ भी टिप्स नहीं देता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मेरा जितना टेक्निकल एंड फंडामेंटल नॉलेज है उसके ऊपर बेस करके वीडियो बना के आप लोगों को सही इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ कि कौन सा शेयर टेक्निकली कैसा है, कौन सा शेयर फंडामेंटली कैसा है। तो आज के लिए इतना ही। पूरा वीडियो देखने के लिए आप सभी को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।